बाबू क्लास सेवेंथ का एक चैप्टर है Transportation in Plants and Animals, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। मुझे लगता है कि बिना इसके जिंदगी अधूरी है। ऐसे हम कोविड की बात करें तो कोविड में आपने देखा था पूरा मोमेंट रुक गया था। क्या हुआ आपको पता है ना, पूरी बर्बादी हो गई। अगर हमारी बॉडी में जो, अ, वर्क्स हो रहे हैं, जितने ऑर्गन्स हैं, अ, कोई प्योरीफाई का काम कर रहा है तो कोई डाइजेशन का काम कर रहा है, कोई जूस को सिक्रेट कर रहा है, ऐसे ढेर सारे, अ, ऑर्गन्स हैं। तो अभी ये काम करना बंद कर दें। सीधा सीधा मैं बोलूँ कि जो हम 4 दिन से खा रहे हैं अगर वो रिमूव नहीं होगा, हम टॉयलेट नहीं जाएँगे, तो सर फिर हमें लगता है कि फिर बॉडी धीरे धीरे क्या करेगी, डिस्टर्ब हो जाएगी, है ना, डिस्टर्ब हो जाएगी। तो Transportation बहुत ज़रूरी है। अब अपनी बॉडी में Transportation तो होता ही है, प्लांट्स में भी होते हैं सर। अरे वो फोटोसिंथेसिस करते हैं, उससे वो अपना जो खाना वाना बनाते हैं पूरे, अ, प्लांट को प्रोवाइड करते हैं। उधर xylem अपना पानी वानी ले जा करके देता है पूरे प्लांट को। तो कहने का मतलब ये है कि Transportation के बिना ज़िंदगी अधूरी है। हम बात कर रहे हैं Transportation का एक एक स्टेप पे, जिस पे आपको बहुत मज़ा आने वाला है। हमने एक एक की स्लाइड बनाई हुई है, आपको वाकई में बहुत अच्छा लगेगा बेटा। ये है chapter 11 Transportation in Animals and Plants. Okay, अब वो circulatory system, देखिए सर्कुलेटरी भी है, एक्सक्रेटरी भी है और प्लांट्स में तो है ही है, है ना। अच्छा ये देखिए सर्कुलेशन का सबसे बढ़िया जीता जागता एग्जाम्पल जानते हैं बाबू, ये लंग है, है ना। इस लंग्स में क्या होता है, ब्लड प्योरीफाई होकर के हार्ट में आता है और हार्ट से होते हुए पूरा ब्लड जाता है पूरी बॉडी में। बॉडी का जितना ऑक्सीजन है बॉडी खा लेती है और खाने के बाद सी ओ टू पैदा करती है, और भी अनवांटेड न्यूट्रिएंट्स होते होंगे और उन सबको कैपिलरीज के द्वारा वीन्स को प्रोवाइड किया जाता है और वीन्स ले जा करके फिर से हार्ट को देती है, हार्ट फिर से लंग्स को। इस तरीके से सर्कुलेशन ब्लड का चलता रहता है और हम लोग पूरी तरीके से स्वस्थ रहते हैं। अच्छा ध्यान से सुनिए, circulatory system का डेफिनेशन क्या है। The organ system of the body that is responsible for the transport of materials throughout the body is called circulatory system. अच्छा इसमें क्या-क्या होता है? इसमें ट्रांसपोर्ट किया जाता है न्यूट्रिएंट्स का, ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का। भाई देखो, हम खाना खाते हैं, हमको ढेर सारी एनर्जी मिलती है, वो कैसे हर जगह पहुंचती है? ब्लड से। इसका सीधा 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 मतलब हुआ कि न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी में पहुंच रहे हैं तो ब्लड के थ्रू पहुंच रहे हैं। बात समझ में आ रही ना? अब बात आती है कि जो पूरा मीडियम है Transportation का वो ब्लड है। जैसे घर से कोई सामान ले जाना है तो अपने गाड़ी बुक कराया हुआ सामान दूसरी जगह पहुंच गया, तो Transportation के लिए कोई ना कोई मीडियम की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ अपना जो मीडियम है circulatory system में प्योरली ब्लड है, ठीक है।
अच्छा, the primary part of the circulatory system are the heart, arteries and vein. बहुत ही अहम रोल है सर, मैं यही समझाता हूं। ये हार्ट है। अच्छा, आपको पता, ये आप देख रहे हैं, ये, ये एक टाइप का आर्टरी है जो प्योर ब्लड लेके जाती है पूरी बॉडी में और इम्प्योर ब्लड वीन के द्वारा फिर से हार्ट में दे दिया जाता है और पल्मोनरी आर्टरी फिर से उस इम्प्योर ब्लड को लंग्स में पहुंचाती है और फिर पल्मोनरी कैपिलरीज जो यहाँ होती हैं, है ना, उससे देखा जाए तो ब्लड को प्योरीफाई किया जा रहा है और पल्मोनरी वीन्स फिर से आपको प्योर ब्लड हार्ट में दे दे रहे हैं। इस तरीके से हमारा सर्कुलेशन चलता है। और इस पूरे circulatory system में सर आपको 14 पार्ट पढ़ने हैं, एक एक करके बिना टाइम वेस्ट किए मैं बता रहा हूं। सबसे पहले है blood, plasma, RBC, WBC, blood platelets, blood vessels, arteries, vein, capillaries, heart, valves, pulmonary circuit, oxygenation of blood and pulse. ठीक है सर, आ जाइए। ब्लड क्या है भाई? ब्लड इज अ फ्लूइड है, टिश्यू है that transport nutrients and oxygen through the cells and carries away carbon dioxide and other waste products in our body. Simple सा मैं बोलूं तो, अ, जो वेस्टेज भी हैं वो पूरे बॉडी का ब्लड ही रिमूव आउट करा रहा है। जो ऑक्सीजन अगर बॉडी को मिल रही है तो ब्लड ही दे रहा है सर। ठीक है, अगला क्या है? The fluid part of blood is called plasma and has various salts and nutrients dissolved in it. Blood cells are suspended in plasma and they are red blood cells, RBC we can say, and white blood cells. Sir ये WBC की कहानी क्या है मैं आगे आगे बता रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। प्लाज्मा क्या है? प्लाज्मा स्टिकी होता है, पीले कलर का होता है, एक ऐसा लिक्विड जिसमें, अ, देखा जाए जो प्लाज्मा है, सिंपल सी बात, हम ब्लड की बात करें, ब्लड में भी ये कंपोनेंट है, ये पीले कलर का होता है। ठीक है, it is most made of the water, 90% अगर देखा जाए तो थोड़ा सा ये सॉल्टी भी होता है, कभी अगर हाथ में या कहीं कुछ कट जाता है, ऐसे अगर हम लोग करते हैं तो जो ब्लड है वो थोड़ा सा साल्टी नज़र आता है, थोड़ा सा नमकीन जैसा नज़र आता है, तो मैं ये बोल सकता हूँ कि 3.5% उसमें कॉमन सॉल्ट भी होते हैं। ये आरबीसी क्या है भाई? देखिए, RBC present in the bloods are responsible for the transportation of oxygen throughout the body. भाई सबसे बढ़िया काम इसका है ऑक्सीजन को कैरी करना। अच्छा, contain a red pigment called a haemoglobin which bind with oxygen. भैया जो रेड पिगमेंट होता है उसको हम लोग हीमोग्लोबिन बोलते हैं। तो इस तरीके से the colour of blood is red due to the haemoglobin. आगे आता है डब्ल्यूबीसी। भाई मैं इसको गवई भाषा में बता दूं, जैसे अपने घर में सिक्योरिटी गार्ड होता है, जैसे पुलिस प्रशासन है, उनकी वजह से हम सुकून की जिंदगी जीते हैं, तो ठीक डब्ल्यूबीसी भी वही फर्ज निभाता है। ढेर सारे हार्मफुल जर्म्स को वो किल करता है, एक टाइप का देखा जाए वो सिक्योरिटी गार्ड है हमारी जिंदगी का, हमारी बॉडी का। अच्छा, ब्लड प्लेटलेट्स, देखिए प्लेटलेट्स जो होते हैं वो स्मॉलेस्ट इन द ब्लड सेल्स होते हैं, they form a blood clot preventing the loss of blood when there is an injury. आपने देखा होगा कभी-कभी हम लोगों को चोट लग जाती है तो थोड़ी देर बाद वहाँ एक थक्का बन जाता है और खून का बहना बंद हो जाता है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि प्लेटलेट्स का ही इम्पोर्टेंस है। और आपने देखा होगा डेंगू जब हो जाता है तो प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं, जो खून है वो पूरा पानी जैसा हो जाता है, मुझे ऐसा लगता है। चलिए sir, blood vessels, blood vessels ही हैं सर जो पूरी बॉडी में फैली हुई हैं, जिनकी वजह से ब्लड का Transportation होता है। तो बाबू क्या है, blood vessels are the tube that carry blood all over the body, है ना। आर्टरीज भी, ये सारे मेन मेन पॉइंट। आर्टरीज क्या भाई, बहुत बढ़िया एग्जांपल है। Arteries are blood vessels that carry oxygenated blood. अगर मैं सही बोलूं कि हार्ट से जो ब्लड जा रहा है पूरी बॉडी में, वो आर्टरीज ले जा रहा है। और ये सबसे बढ़िया पॉइंट ये है, they carry blood from heart to the tissues, ठीक है। वीन्स क्या है? Veins are blood vessels that carry away deoxygenated blood from cells and tissues of our body and they carry blood from tissue to the heart. समझ में आ रहा बेटा? ये देखिए कैपिलरीज का काम कि जब पूरे बॉडी में ब्लड सर्कुलेट हो जाता है, मतलब जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरे बॉडी को मिल जाता है, तो जैसे एक होता ना कि बाराती लोग खाना वाना खा लिए हैं तो उसके बाद पूरा प्लेट वगैरह ले जाके फेंको, तो कहानी वही है कि अगर आर्टरीज ने पूरे ब्लड को पूरे बॉडी में प्रोवाइड करा दिया, मतलब पूरे बॉडी को ऑक्सीजन मिल गया है, तो अब उस पूरे इम्प्योर ब्लड को सीधा सीधा बोले डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को वीन्स फिर से कलेक्ट करके इस कैपिलरीज के मीडियम से उसको आगे बढ़ा देता है। हार्ट बढ़िया एग्जाम्पल भाई, मुझे लगता है हार्ट का फंक्शन मैं अलग से अपलोड करूंगा ये वीडियो। ये देखिए मेन इसके पार्ट है vena cava, aorta, pulmonary artery, pulmonary veins, left atrium, left ventricle, right ventricle. और ये, ये जो, आ, पोर्शन देख रहे हैं, ये दोनों, आ, चैम्बर को देखा जाए, मतलब ये सेपरेट आउट करता है इस तरीके से बाबू। ये the heart consist of four chambers that prevent the oxygenated and deoxygenated blood from mixing. और हाँ, एक खास बात मैं बता दूं कि जब ब्लड इसमें आता है, मतलब लंग से ब्लड इसमें आता है, तो यहाँ से बड़े हाई प्रेशर से जाता है। मतलब आर्टरीज देखा जाए वो थिकर पाइप होती हैं जिनमें ब्लड फ्लो करता है, लेकिन जब हम लोग, अ, वो इम्प्योर ब्लड कलेक्ट करते हैं तो जो वीन्स होती हैं, अगर उसके कंपैरिजन में हम बात करें वो थोड़ी, आ, मतलब थिक ही नहीं होती, क्योंकि अब तो होता क्या है कि काम हो चुका, अब रिलैक्स होकर के सारा, आ, निपटाते हैं जो पेंडिंग वर्क है। इस तरीके से इनका काम है सर।
पल्मोनरी सर्किट क्या है सर? पूरे बॉडी में इनका नेटवर्क है sir. It is the network of arteries and vein connecting the heart and lungs. Deoxygenated blood is pumped from the blood to lungs for oxygenation. The oxygenated blood returns to the heart to be pumped to be the rest of the body. Oxygenation of blood क्या है भाई? अगर ब्लड को ऑक्सीजन मिल जाए ना लंग से तो हम क्या बोलेंगे? ऑक्सीजनेशन ऑफ ब्लड ही तो बोलेंगे सर। ये देखें पल्सेशन, भाई मैंने देखा है कि आप लोग भी जानते होंगे कि अगर कभी फीवर हुआ कभी कुछ हुआ तो डॉक्टर साहब पहले ऐसे पकड़ करके देखते हैं कि भाई हाँ, जो बीट है, जो हार्ट बीट है वो बढ़ी हुई है या कम है, तो उससे ये पता चलता है आपको फीवर है या नहीं है। जो भी तकलीफ़ें होती हैं लगभग पल्स से पहले नाड़ी लोग ऐसे पकड़ते थे और बता देते हैं कि आ, आपका math में इतना नंबर आने वाला है। भाई math में नहीं, वो बीमारी की बात करते थे, ठीक है। तो इस तरीके से, और पल्स क्या है? Pulsation is a measure as a number of heart beat per minute which is nothing but the pulse rate और पल्स। आगे बढ़ते हैं हम लोग सर, आवर एक्सक्रीटरी सिस्टम, क्योंकि अब सर्कुलेशन हो गया है खत्म, एक्सक्रीशन भाई दिन भर जो हम खाते हैं अगर खाते ही रहेंगे निकालेंगे नहीं तो क्या स्थिति होगी सर, है ना। एक्सक्रीशन बहुत जरूरी है। The process of removal of waste product from a cell of living organism is called excretion. For human being the waste products are in the form of carbon dioxide, urine and feces. Uh, बहुत जरूरी है। किडनी सर बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है इसका, किडनी का। देखिए दो किडनीज हैं, ठीक है। ये यूरेटर है, यूरिनरी ब्लैडर है जिसमें यूरिन इकट्ठा होता है और जब बहुत तेज हम लोगों को, अ, सूसू <laughs> लगता है तो अभी क्या है कि वो रिमूव करते हैं हम यूरिन को। तो इस तरीके से किडनी का बहुत ज़्यादा, अ, वर्क है, है ना। अच्छा बाबू आगे बढ़ते हैं। यूरेटर क्या है sir? Urine is sent from the kidney to the urinary bladder through tubes is called ureter. अच्छा यूरिनरी ब्लैडर क्या है? ये बहुत बड़ा लिखा हुआ है, लेकिन मैं गंवई भाषा में बता दूं बेटा कि एक ऐसा थैला है जो, अ, यूरिन को कलेक्ट करता है। मान के चलिए कि, आ, मतलब 300 से 500 एम एल तक तो वो इकट्ठा कर ही सकता हो, और पूरे 24 घंटे में हम बात करें तो कम से कम, कम से कम एक से, अ, पौने दो लीटर के करीब यूरिन को हम रिमूव करते हैं। हम मतलब हम नहीं सभी, ठीक है। तो इस तरीके से डायलिसिस क्या है भाई? देखो डायलिसिस में ये होता है कि जब ब्लड पूरी तरीके से चौपट हो जाता है, ढेर सारी बीमारियां पैदा हो जाती हैं, तो मुझे लगता है डायलिसिस से हम प्योर, अ, सॉरी, इम्प्योर ब्लड को हम प्योरीफाई करा देते हैं, है ना। चलिए Transportation in plants बहुत बढ़िया एग्जांपल मिलने वाला सर। ऑस्मोसिस क्या है? देखिए osmosis is a movement of solvent molecules from a region of lower solute concentration to a region of higher solute concentration through semi permeable membrane. ठीक है, सीधा सीधा यही बोले कि हम लोग शरबत बनाए या चाय बनाओ, छन्नी से छान लिया, तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं।
रूट हेयर क्या है भाई? देखिए रूट नहीं होगा तो प्लांट स्टे नहीं होगा, प्लांट खड़ा नहीं होगा, प्लांट गिर जाएगा, तो रूट बहुत जरूरी है। Root hair are elongated extension of the root that are comparables to the hair on animals and they increase the surface area of increase exchange of water and minerals. ठीक है सर, phloem का काम सिर्फ एक है कि when, uh, the process of photosynthesis occurs then food form, है ना, when food prepared, तो सिंपल सी बात है, खाना बनेगा तो पूरे घर परिवार के लोग खाएँगे, तो सीधा सीधा ये है कि जो phloem होता है वो पूरा खाना पूरे प्लांट को प्रोवाइड करता है। और ये xylem बाबू जल ले जाते हैं रूट से, ये जल ही नहीं मिनरल्स भी ले जाते हैं बेटा, ये मिनरल्स भी ले जाते हैं, पूरे प्लांट को देते हैं। और ट्रांसपिरेशन नहीं होगा, अगर, अगर ट्रांसपिरेशन नहीं होगा तो सिंपल सी बात मैं आपको बताऊँ, फोटोसिंथेसिस होगा ही नहीं सर, वाटर ऊपर जाएगा नहीं। ट्रांसपिरेशन का मतलब होता है कि, अ, जो, अ, मतलब स्टोमेटा होता है, टाइनी पोर्स होते हैं, उससे, अ, एक टाइप का देखा जाए कि, अ, लिटिल अमाउंट ऑफ वाटर को एवोपरेट करना, ठीक। अगर वो एवोपरेशन नहीं होगा तो क्या करेंगे हम लोग, पानी ऊपर तक पहुंचेगा नहीं। तो इस तरीके से आपका गेम हो गया खत्म। और ये चैप्टर मुझे लगता है कि बहुत बढ़िया से आपको समझ में आया। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस video को देखने के लिए।